हेलो फ्रेंज स्वागत है आपका डिजिल तैयारी चैनल पे मैं श्रयान स्कोठारी लेकर आप दोस्तों शांदार एक किताब आप लोगों के लिए रेमन मफी की एसेंशल इंग्लिश ग्रामर दोस्तों देख सकते हैं आप एक शांदार किताब लगातार लगातार चलते चले जा रही है एंडिंग के नजदीक पहुँच गए हैं दोस्तों 111 ट्रिपल वन पर पहुँच गए हैं लगातार आपके साथ बने हैं आप भी हमारे साथ बने हैं दोस्तों सीधा लिये चलता हूँ यूनिट 111 हिंदी में कहते हैं यदि हिंदी में कहते हैं अगर तुम ना होते अगर अगर मैं ना आ अगर ऐसा होता अगर यानि कोई condition की बात होरी है कि ऐसा अगर हो जाए तो ऐसा हो जाए शेंग लाइक डार इसे प्यार से च्छोटा मूटा conditional sentence कह देते है मैं छोटा हूँ इसलिए बोला दोस्तों क्योंकि यहाँ जो किताब है ना actually chapter के नाम को जो बड़ा English का technical नाम है उसको छोड़के इतना simple तरीके से किताब पढ़ारी है और इसका जो index है बहुत clearly mentioned है if I go, if I do, if I something या जो भी आपको देना है आप अपने वाक्यों में उसे कैसे प्रयोग करेंगे straight forward मजा ही आ जाएगा आप लोगों को यह समझके दोस्तों shall we go by bus or taxi क्या हम bus पकड़ें क्या हम taxi पकड़ें तो यह कहती है लड़की if we go by bus it will be cheaper सस्ता पड़ेंगा मेरे भाई सस्ता पड़ेंगा अगर हम bus से जाएंगे तो सस्ता पड़ेंगा if we will get there more quickly हम जल्दी पहुँच जाएंगे अगर हम चेक्सी जाएंगे note करने वाली बात क्या है दोस्तों कहानी की शुरुआत if से हुई if कहानी के बीच में आया इसने अपना वाक्य बोला इसने अपना वाक्य बोला दोनों ने अपने अपने वाक्य को इसके question के साथ connect किया अगर हम bus से जाते हैं तो सस्ता पड़ेंगा हम जल्दी पहुँच जाएंगे अगर हम टेक्सी से जाएंगे क्या ये बात समध आ रही है आप लोगों को अगर का प्रयोग sentence की शुरुवात में कर सकते हो बीच में कर सकते हो अपने meaning को समझाने के लिए condition applied अगर ऐसा होगा तो ऐसा होगा अगर ऐसा होगा तो ऐसा होगा कुछ और example हम देखते हैं मजा आ जाएगा पहली line ही ये लिखावा है if can be used at the beginning of the sentence or in the middle भाई बीच में भी प्रयोग कर सकते हैं इसका शुरुवात में भी प्रयोग कर सकते हैं इसका कोई आपती नहीं है किसी को भी नहीं है मेरे बाई example if if at the beginning if we go गाई बस it will be cheaper पर अगर हम बस से जाते हैं तो सस्ता पड़ेगा if you don't hurry अगर तुम जल्दी नहीं करते हो you will miss the train train चली जाएगी मेरे दोस्त if you are hungry अगर तुम भूके हो have something to eat कुछ खालो मेरे भाई if the phone rings अगर गंटी बजी can you answer it please क्या तुम उसको answer दे दोगे इसी को उल्टा करा हमने ये सारे के सारे वाग के जो यहाँ पड़े इसके उल्टे हमने लगे if को बीच में लगाया it will be cheaper if we go by bus you will miss the train if you don't sorry have something to eat if you are hungry इधर देखियेगा if I am going to the concert if I can get ticket do you mind if I use your phone क्या तुमको कोई दा फरक पड़ेगा अगर मैं तुम्हारा use करता हूँ phone तो दोस्तों यहाँ आपने देखा if middle में था यहाँ आपने देखा if starting में था कुछ और चीज़ें आपको समझने है in the conversation बातचीत में talking करते वक्त मैं आपसे कुछ बात कर रहा हूँ तो हम कह सकते है we use often if part of the sentence alone if वाला portion ही लेने की जरूद है बाकी वाले portion को लेते नहीं क्योंकि वो understood है हो जाएगा ऐसा आगर जैसे for example are you going to concert क्या तुम concert जा रहे हो yes if I can get a ticket उसने इतना सा ही बोला आगे बोलने की जरूद नहीं पड़ी if I can get a ticket I am going to the concert क्या तुम concert पे जा रहे हो यह सवाल हो गया हाँ अगर टिकेट मिली तो खतम यानि अधूरा if we conversation में बातचीत में आ सकता है क्योंकि पिछला वाला part जो आगे जो part लगाना है वो understood है मालूम है वो ऐसा ही होगा चल यह थोड़ा और आगे समझते हैं कुछ और चीजों को समझते है if के condition में क्या होता है if you see and tomorrow अगर तुम्हें and दिखे कल अगर दिखे कल future की बात है यानि time future का है क्या tense भी future का है बस वही देखना है हमें after if if के बाद we use the present not will we say if you see if you will see नहीं आएगा मतलब मैं क्या कहना चाह रहा था time condition की future की है वापिस सुनिए time future का है आने वाले बात का समय है लेकिन tense present का ही होगा if के साथ if के साथ आपको future लेना ही नहीं है error है गलत है जिस भी भाशा में समझें बहुत बड़ी गलती है if वाले portion में future tense नहीं आना चाहिए if वाले portion में present आना चाहिए if you see and tomorrow अगर तुम्हें and can मिली can you ask her to phone मी क्या तुम उसे बोल दोगे की मुझे बात कर ले if I am late this evening अगर में late होता हूँ don't wait for me अरे late हो तो wait मत करना ऐसा मत लगा तो if you will be late if I will be का प्रयोग नहीं करेंगे if I'll get late बस simple जैसे what shall we do if it rains if it will rain वैसे तो future में होगी लेकिन आपको ये याद रखना है if वाले portion में will नहीं लगाना है if वाले portion में will नहीं लगाना है repeat कर ये मेरे साथ if वाले portion में will नहीं लगाना है if it rains not if it will rain if I don't feel well tomorrow अगर मुझे कल अच्छा नहीं लगता I will stay at home मैं home यानि घर पे ही रुकूंगा आगे देखते हैं दोस्तों if और when में क्या difference है पहले तो sentence यहाँ जो लिखा है example के are you going out later क्या तुम late जा रहे हो if और when में difference क्या है if I go out यह sentence का मतलब है it is possible that I will go out but I am not sure अगर मैं बाहर जाता हूँ यानि मैं कोई confirm नहीं है यार मैं शायद जा भी सकता हूँ नहीं भी जा सकता हूँ देखेंगे अगर ऐसा होगा तो देखेंगे अभी final नहीं है यानि के are you going out later उसने का ना क्या तुम बाहर जाओगे perhaps शायद but if I go out अगर मैं गया मैं दर्वाजा बंद कर दूँगा खिडगया बंद कर दूँगा कब अगर मैं गया तब अभी confirm नहीं है अगर अगर एनि इस की condition है when I go out जब मैं बाहर जाओँगा यानि यह तो मैंने ठानी रखा है जाना है जाना है जब भी जाओँगा ऐसा कर लूँगा अभी fine जाना है यह पक्का है कब जाओँगा यह नहीं I am going out for sure confirm है are you going out later क्या तुम बाद में जा रहे हो yes I am उसने था perhaps यानि शायद इसने का yes I am when I go out I'll close the window मैं जब भी जाओँगा दर्वादा बंद कर लूँगा अगर गया तो बंद करूँगा दोनों में difference समझ आया आप यही आपको समझना था कुछ और इसके if और when के example आप देखें दोस्तों और ध्यान रहे कि if और when दोनों में ही हमें वो नहीं लगाना है जो मैंने कहा आपको future का tense present का लगेगा when I get home जब मैं घर पहुंचूंगा इस evening I am going to have a shower जब भी मैं पहुंचूंगा shower लूँगा ऐसा नहीं कि अगर मैं घर पहुंचूंगा अरे अगर क्या घर तो जाने है ना मेरे भाई if I am late this evening अगर मैं late हो गया don't wait for me, wait मत करना यार late हो जाओंगा या, क्या है we are going to play tennis हम tennis खिलने जा रहे है if it doesn't rain अगर rain नहीं हो तो ऐसा doubtful है ऐसा नहीं कि when it is not if it is not, मतब अगर बारिश नहीं होती है, तो condition पे है, तो आपने when और if का बहुत clearly हाँ different समझाए दोस्तों, सीधा लिए चलता हूँ आपको exercise दोस्तों आपको क्या करना है sentence बनाने है if से शुरू करना है और अलग-अलग sentences को जोड़ना है if you don't hurry, you will be late अगर तुम जल्दी नहीं करोगे तो लेट हो जाओगे, कुछ से नहीं करना है दोस्तों इन दोनों को connect करना है, starting में एफ लगाना है that's it, simple exercise if you pass the exam, अगर तुमने exam पास कर दिया you can have lunch now, अभी तुम lunch कर सकते हैं, बड़ा जीब सा लग रहा है you can have them, तो तुम उसको ले सकते हो you can lend you some, मैं तुम्हें कुछ दे दूँगा you will get a certificate, तुम्हें certificate मिल जाएगा I'll throw it away, मैं फेंग दूँगा बार we can talk later, हम बाद में बाद कर सकते हैं you can do it again, तुम बापस कर सकते हो if you pass the exam, अगर तुम exam पास करोगे तुम्हें certificate मिल जाएगा, you'll get a certificate, simple है न तुम exam पास करोगे, अगर तुम्हें क्या मिलेगा, एक certificate मिल जाएगा you fail the exam, if you fail the exam, अगर तुमने exam fail कर दिया तो क्या होगा, तो I'll throw it away, nah we can talk later, you can do it again if you fail the exam, you can do it again, तुम उसे फिर कर सकते हो फिर एक बार दे रहा, try कर लेना, इसको मैं अभी circle में डाल रहा हूँ, आगे क्या पता किसी और के साथ set हो जाए if you don't want this magazine, अगर तुम्हें ये magazine नहीं चाहिए, तो क्या करोगे, फैक देना भाईया, मैंने कम मना किया अगर तुम्हें नहीं चाहिए, थ्रो इट अवे, पेक देना if you want those pictures, अगर तुम्हें वो picture चाहिए, you can have them, तुम ले लो अभी तुमको ये picture चाहिए, क्या, अगर तुम्हें ये picture चाहिए, तो ले लो, खतम बात if you are busy now, अगर तुम अभी busy हो, तो we can talk later, हम बात में बात कर लेंगे, अभी कौन सा अर्जेंट है, बात में बात कर लेंगे if you are hungry, तुम अगर hungry हो, भूके हो, we can have lunch now, अभी खाना खालेते मेरे दोस्त if you need some money, अगर तुम्हें पैसा चाहिए, मैं दे देता हूँ तुम्हें पैसा, I can lend you some तो दोस्ता, दोस्तों, देखा हमने, यहाँ पे if का बड़ा रोल नहीं था if को समझाने का तरीका था कि आप sentences connect कर पा रहे हैं क्या आप logically sentence को समझ पा रहे हैं क्या, यही समझाय था अब हमें देखना है दोस्तों, सही कौन सा है if वाले portion में आपको future tense नहीं लगाना है, बस यही सही दिमाग में लगना है यही सबसे important है if I am late this evening, don't wait for me, I am is right will you write to me, क्या तुम मुझे लिखोगे, if I give you my address अगर मैं तुम्हें मेरा address देता हूँ, if के साथ will नहीं आना है, clear है आपको अगर मैं तुम्हें मेरा address देता हूँ, क्या तुम लिख सकते हो, मुझे, मतलब letter लिखने की बात हो रही है if there, if आग है तो will भी नहीं आएगा, if there is a fire, अगर आग लग जाए, the alarm will ring, alarm जो है, बज उठेगी note करना दोस्तों, if वाले portion में will नहीं है, दूसरे वाले में आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है if there is a fire, अगर fire है, alarm बोल उठेगी, will ring if I don't see you tomorrow morning, अगर मैं तुम्हें कल नहीं देखता हूँ tomorrow morning, I will phone, दूसरे वाले portion में will आ सकता है, कोई आपती नहीं है मैं तो मैं नहीं देखता हूँ, तो phone कर तूँगा, मेरे भाई I am surprise की जगे, I will be surprised हो जाएगा, क्यों दोस्तों, क्योंकि if से पहले वाले portion में, या if के दूसरे वाले portion में तो will आ सकता है, if वाले में नहीं आ सकता है, तो यहां नहीं आएगा मतलब I will be surprise, मैं बहुत ही आश्यरे चकित होंगा, अगर मार्टीन और जूलिया दोनों शादी कर लेते हैं Will you go out, ध्यान से देखेगा हम क्या कहना चाह रहे हैं Do you नहीं आएगा, will you go to the party, अगर ऐसा हुआ तो, ध्यान से दोनों के देखना पहले वाले portion है, if से अलग जो दूसरा वाला portion है, उसमें तो will आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्या तुम ऐसा करोगे If, if वाले portion में will नहीं आएगा, if they invite, अगर तो में invite करेंगे party में तो तुम जाओगे, क्या दूसरे वाले portion में will चलेगा, if वाले portion में will नहीं चलेगा थोड़ा और आगे बढ़ें दूस्तों Use your own ideas to complete these sentences, अपने ideas लगाईए, कैसे हैं I am going to the concert, मैं concert में जा रहा हूँ, if I can get a ticket दूस्तों, मुझे क्या लगता है ये और आपको भी ऐसा लग गया होगा कि ये तो homework है, आप ही को करना है, मुझे तो करना ही नहीं मैं सिर्व इतना चा रहा हूँ, अपने ideas, your own ideas आपकी बात कर रहा है, मेरी बात नहीं कर रहा है अपने ideas लखिए कि आप अगर ऐसा होता तो क्या होता, अगर ऐसा होता तो क्या होता ये आपको करना है, ये अगर वाली condition और जादा नहीं दूस्तों 6 sentences हैं homework में, कोई बड़ी बात नहीं है प्लीज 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 जरूर कहूंगा, प्लीज आप homework जरूर करें English improve हो रही है कि नहीं हो रही है, उसका map dand क्या है, उसका map dand यही है आप homework करेंगे, मैं check करूँ है, simple चलिए, आखरी exercise पे लिए चलता हूँ आपको, last exercise या तो if लगाना है या when लगाना है, if I am late this evening, अगर मैं late हूँ, don't wait for me, मिर लिए wait मत करना I am going to do some shopping now मैं shopping करने जा रहा हूँ, I am going to do some shopping now When I come back, जब मैं वापिस आँ, अगर मैं वापिस नहीं हूँ, वापिस तो आ नहीं है मुझे कोई condition थोड़ी है, मैं घर से जा रहा हूँ, अगर वापिस आँ, अगर यह जब भी वापिस आँ, we can have, जब हम यह कर सकते है I am thinking of going to see Tim, मैं Tim से मिलने जा रहा हूँ When I go, will you come with me, when I go, क्यों क्यों आया, if I go दे हूँ मैं सोच रहा हूँ जाने का, तो when नहीं लगाते है, अभी तो सोच रहा है न, confirm नहीं है तो फिर better है, यहाँ पर क्या लगाते है, if I go, अगर मैं गया तो तुमको चलना है गया, अगर गया तो अभी condition है, का नहीं है, सोच रहा हूँ You won't, you don't want to go out tonight, we can stay, अगर तुम नहीं जाना चारे, if you don't, अगर तुम नहीं जारे बात, तो फिर हम घर पर रह सकता है, we can stay at home Do you mind, क्या तुम्हें ऐसा है, if I close, अगर मैं दरवाजा बंद करू, खिड़की बंद करू, तो तुम्हें कोई कोई तकलीफ है, क्या do you mind का मतलब पर कोई तकलीफ है क्या John is still at home, John तो अभी भी school है, when he leaves, अगर नहीं छोड़ेगा, घर भाई घर तो आए गई गई न, when he leaves school, he wants to go to university जब भी वो school छोड़ेगा, वो वहाँ जाना चाहिए, अगर नहीं छोड़ेगा, ऐसा नहीं कि छोड़ेगा शायद, घर confirm छोड़ेगा भाई Shall we have a picture tomorrow, क्या हम, sorry not picture Shall we have a picnic tomorrow, क्या हम कल picnic चले जाएं If the weather is good, अगर वैदर अच्छा है तो, ऐसा नहीं कि जाएंगे ही जाएंगे जाना पक्का नहीं है, अगर वैदर अच्छा है तो We are going to Madrid next week, अगले हफ़ते हम Madrid जा रहे है We haven't got anywhere to stay, हमें तो कोई जगे ही नहीं मिली We hope to find a hotel, हमें एक hotel है, when we arrive, जब हम वहाँ पहुँचे है, when आएगा, अगर हम पहुँचेंगे नहीं, भई निकलेंगे तो जाएंगे न, पहुँचेंगे I don't know what will we do, हमें नहीं पता क्या करेंगे, अगर यहाँ पे आएगा, अगर if we don't find anything पहुचेंगे confirm है, तो when लगा दिया, अगर नहीं मिली तो क्या करेंगे, if लगा दिया, तो if और when का भी difference आपने देखा दोस्तों यहां हमारा एक और unit, बहतरीन unit समाप तो चाता है, if को सोचते समझते वे बहुत अच्छे से हमने यह video बनाया है कोशिश करिए दोस्तों लगातार इसी तरीके से पढ़ते रहिए तयारी, करते रहिए नाम भी चैनल का यह है, यह digital तयारी, thank you Please, like, share, subscribe, digital तयारी